Students welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C second semester की बुक vector calculus के चैप्टर नंबर फ़र्स्ट के एक्सरसाइज 1.2 का लेक्चर फोर्थ देखेंगे। तो देखो, ये है हमारा नेक्स्ट एग्जांपल। पिछले वीडियो में हमने एक ही एग्जांपल किया था, कुछ एरर आ गया था उस वीडियो में, इस वजह से आगे के एग्जाम्पल्स हमारे शो ही नहीं हुए, तो मैंने एक ही एग्जाम्पल की वीडियो अपलोड कर दी थी। अभी जो बचे हुए दो एग्जाम्पल्स हैं वो हम आज कर लेंगे इस वीडियो के अंदर दोबारा से। तो देखो क्या है इसके अंदर कि if A B C are three vectors, A B C हमारे पास तीन वेक्टर्स हैं, सच दैट इस तरीके से हैं कि A cross B equals to C है, ये दे रखा है, और B cross C equal to A ये भी दे रखा है। Show that three vector A B C are orthogonal in pairs and mod of B equal to one and mod of C equal to mod of A. क्या बोला इन्होंने कि ए बी सी तीन वेक्टर्स हैं, इस तरीके से हैं कि ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन गिवन है। फिर उन्होंने क्या बोला कि शो करो ए बी सी है ना हमारे ऑर्थोगोनल है और मोड ऑफ बी वन है, मोड ऑफ सी ई है। अब बात आई सबसे पहले कि ऑर्थोगोनल क्या है। ऑर्थोगोनल हमारे परपेंडिकुलर होते हैं ना, उसी को हम ऑर्थोगोनल बोलते हैं। अभी परपेंडिकुलर की कंडीशंस हमारी क्या होती थी, परपेंडिकुलर की मेरी ये कंडीशन होती थी कि दो वेक्टर की मैं डॉट प्रोडक्ट करूँ और उनका आंसर क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए। अब इन्होंने क्या किया है कि ऑर्थोगोनल तो बताओ लेकिन पेयर्स में, मतलब A dot B, A dot C, B dot C, इनके जो डॉट प्रोडक्ट है ना वो क्या आनी चाहिए, ज़ीरो आनी चाहिए। ये हमें क्या करना है, इसमें प्रूव करना है, ठीक है। तो आप टू प्रूफ में क्या लिखेंगे कि हमारे पास तीन वेक्टर हैं ए बी सी जो कि हमें ऑर्थोगोनल प्रूव करने हैं, दैट इज़ हमें A dot B, A dot C और हमें बी डॉट सी को क्या प्रूव करना है, ज़ीरो प्रूव करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हमारे प्रूफ को। जो चीज़ गिवन है पहले हम वो लिख लेंगे। गिवन क्या है, हमें ये वाली चीज़ गिवन है कि A cross B equals to C है, ये हमें गिवन है, ठीक है। और हमें क्या गिवन है, B cross C equal to A है, ये है हमें गिवन दोनों चीज़ें, ठीक है। अभी हम यहाँ पे प्रूफ स्टार्ट करते हैं। अभी मुझे प्रूफ में क्या करना है, इसकी डॉट प्रोडक्ट, इसकी डॉट प्रोडक्ट, इसकी डॉट प्रोडक्ट को ज़ीरो दिखाना है, ठीक है। तो हम ये लेके चलेंगे क्योंकि जो गिवन चीज़ उसी को लेके चलेंगे, और तो कुछ बोल ही नहीं रखा, बस यही गिवन दे रखा है हमें। तो हमने ये ले लिया इक्वल टू सी। अभी मुझे इनमें से कोई भी एक चीज़ को क्या करना है, प्रूव करके दिखाना है। देखो सी है, जैसे अगर मैं दोनों साइड, मैं ये निकाल रही हूँ पहले, अगर मैं दोनों साइड एक ही डॉट प्रोडक्ट ले लूँ, दोनों साइड टेकिंग एक ही डॉट प्रोडक्ट बोथ साइड इस तरीके से, तो मेरा ये हो गया, ठीक है। अभी इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं A A B equal to A dot C. अभी मुझे एक बात का और पता है कि अगर इसके अंदर कोई भी दो वेक्टर इक्वल हो जाए तो इसका आंसर क्या आता है, ज़ीरो। तो ए डॉट सी मेरा क्या आ गया, ज़ीरो। एक बात तो होगी प्रूफ कि ये मेरा ज़ीरो आ गया, ठीक है। सिमिलर हम क्या भी कर सकते हैं, क्योंकि मुझे बी डॉट सी भी चाहिए, तो सिमिलर हम इसके अंदर दोनों साइड बी के साथ डॉट प्रोडक्ट भी कर सकते हैं।
जैसे हमने यहाँ पे कर लिया बी डॉट की प्रोडक्ट, जैसे इधर कर लो इधर कर लो, मर्जी है, ये कर लिया। तो ये क्या हो गया, A B B C dot B, A B B दो सेम हो गए, तो ये भी क्या हो गया, ज़ीरो। डॉट प्रोडक्ट में आगे पीछे का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये सेम ही बात होती है। तो ये टर्म भी हमने प्रूव कर दी, ये टर्म भी प्रूव कर दी। अब मुझे चाहिए ए डॉट बी, लेकिन इसमें इधर ना तो ए है ना बी है, तो अब इससे काम नहीं चलेगा। अब हम लेंगे ये वाला B cross C equal to A. अभी मुझे क्या चाहिए, ए डॉट बी, तो दोनों साइड हम क्या करेंगे, बी के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे, तो बी के साथ डॉट प्रोडक्ट कर दी, ये बी बी सी हो गया, ये क्या हो गया हमारा बी डॉट ए। ये हमारा क्या हो गया, क्योंकि इसमें दो सेम हो गए तो ये क्या हो गया ज़ीरो, तो हमारा आ गया बी डॉट ए ज़ीरो। तो हमारी ये तीनों चीज़ें तो ज़ीरो प्रूफ हो गई जो हमें प्रूफ करनी थी यहाँ पे इसके अंदर। ओके, अभी ये तो हो गया हमारा प्रूफ कि ये बोला था ना कि शो करो कि जो ये वेक्टर ये ऑर्थोगोनल है, तो ये ऑर्थोगोनल में प्रूव कर दिया, दो दो की प्रोडक्ट हमारी ज़ीरो आ गई। अब हमें दो चीज़ और प्रूव करनी है कि जो मोड ऑफ बी है वो वन है और mod of C mod of A के इक्वल है। देखो अब हम क्या करेंगे इसके अंदर, जैसे हमें ये दे दिया, अभी मैं पहले ये प्रूव कर रही हूँ कि जो मेरा मोड ऑफ सी है ना वो मोड ऑफ ए के इक्वल है, और जो गिवन चीज़ है उसी से करेंगे हम ये। तो हम ये दोनों चीज़ें ले लेते हैं, जैसे क्या दे रखी है, एक तो A cross B equal to C दे रखा है हमें, और एक हमें क्या दे रखा है यहाँ से B cross C equal to A, है ना। देखो अब हम क्या करेंगे, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, mod of C mod of A के इक्वल चाहिए, अब डायरेक्ट तो इक्वल है नहीं, तो हम क्या करेंगे, इस वाले की प्रोडक्ट तो सी के साथ कर देंगे, इस वाले की प्रोडक्ट हम डॉट प्रोडक्ट के साथ कर देंगे, ए के साथ कर देंगे। उससे हमारा क्या होगा, अगर मैंने यहाँ पे ए, ए के साथ डॉट प्रोडक्ट करी तो यहाँ भी ए बी सी टाइप की चीज़ बनेगी, और यहाँ पे सी के साथ डॉट प्रोडक्ट करी तो ए बी सी टाइप की चीज़ बनेगी। अगर ये दोनों इक्वल फिर ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमने देखा कि फिर ये प्रूफ हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे दोनों साइड सी के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारा ये हो गया सी डॉट सी, ठीक, हमारा ये आ गया इससे। अब ये क्या है, देखो सी ए बी ये है, और ये क्या हो जाएगा मोड ऑफ सी का स्क्वायर। इस तरीके से लिखते हैं, अगर ये है तो इसका सी का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब बी क्रॉस सी है, यहाँ पे ए है, तो इसमें हम क्या करेंगे, ए के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे दोनों साइड, तो ये क्या हो जाएगा ए डॉट ए, तो ये क्या हो गया हमारा, जैसे ए बी सी और ए का स्क्वायर।
ये हो गया, ठीक है। अब मुझे ये देखना है कि क्या ये दोनों सेम है, क्या इनका साइक्लिक ऑर्डर सेम है। ये तो ठीक है, ए बी सी, ए के बाद बी आ रहा है, बी के बाद सी और सी के बाद ए, मतलब इनका साइक्लिक ऑर्डर सेम है, तो ये दोनों क्या होंगे, सेम होंगे। तो हम लिख सकते हैं, जैसे इसको फर्स्ट मान लेना, इसको सेकंड मान लेना, लिख देना फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये दोनों इक्वल हैं, हमारी लेफ्ट साइड इक्वल है तो राइट साइड भी क्या होगी, इक्वल होगी। मोड ऑफ सी का square equal to mod of A का स्क्वायर हमारा ये होगा। अगर इनके स्क्वायर इक्वल है तो ये भी मोड में क्या होंगे, इक्वल ही होंगे, तो mod of C equal to mod of A. तो एक चीज़ तो हमें यही प्रूव करनी थी, तो ये मैंने प्रूफ इस तरीके से कर दी। अब बात आई, मुझे एक चीज़ और प्रूव करनी है कि जो मोड ऑफ बी है ना वो वन के इक्वल है, ये और प्रूव करके दिखाना है हमें अब। तो इसमें भी हम गिवन चीज़ की हेल्प लेंगे, जैसे मैंने ये उठा लिया A cross B equal to C. अभी मुझे क्या चाहिए है, मुझे B mod of B one चाहिए है, राइट। तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड बी के साथ इसकी क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे। अभी क्रॉस प्रोडक्ट सॉल्व तो करनी आती है हमें तीन की, तो किस तरीके से होगी, पहली और लास्ट टर्म की डॉट प्रोडक्ट इंटू में ए, इंटू में आएगा ये माइनस ब्रैकेट पीछे है तो पीछे बी, और ये क्या आ जाएगा B dot A equal to B cross C. हमारा ये हो गया। अब हमारे जैसे ये बी डॉट बी है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, मोड ऑफ बी का स्क्वायर इसी तरीके से लिखते हैं इसको, तो हम इंटू में ए है, और अब देखो ये क्या है हमारा बी ए बी, और मैंने अभी प्रूव किया है बिल्कुल जस्ट कि बी और ए के जो डॉट प्रोडक्ट है ना वो तो ज़ीरो है, क्योंकि ये ऑर्थोगोनल है। देखो इनकी डॉट प्रोडक्ट तो ज़ीरो है क्योंकि ये ऑर्थोगोनल है, तो ये क्या हो जाएगा, ये टर्म हो जाएगी हमारी ज़ीरो, ये क्या आ गया बी क्रॉस सी, ठीक है। अभी ये हमारा हो गया मोड ऑफ बी का square A equal to B cross C, ठीक है। ऑल्सो मुझे एक चीज़ और गिवन है क्वेश्चन के अंदर कि बी क्रॉस सी है ना मेरा ए है, तो यहाँ से मैं ए लिख सकती हूँ इसको। अभी इस तरीके से अगर हम देखें तो ये ए से ए हमारा हट जाएगा, तो ये क्या आ गया वन, तो मोड ऑफ बी मेरा क्या आ गया वन आ गया। तो ये भी हमारा इस तरीके से प्रूफ हो गया। जो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सोच समझ के भी करना पड़ता है। देखो पहले तो हमें इसको इन तीनों की डॉट प्रोडक्ट को क्या करना था, ज़ीरो दिखाना था, तो वो हमने दिखाया। पहले ये लिया, इसकी ए के साथ डॉट प्रोडक्ट की, जैसे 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 हमारा बनता गया, फिर सिमिलर फिर हमने इसके साथ की, इसके साथ की। फिर हमें ये चीज़ और प्रूव करनी थी कि इसका मोड इसके इक्वल है और इसका मोड वन के इक्वल है, तो हमने ये कंडीशंस ली दो सिमिलर, इसमें हमने ये किया। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना है।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि solve the following vectors equation for x. मतलब मुझे x की वैल्यू निकालनी है इस इक्वेशन से, जो कि ये दे रखी है x plus x into a vector equal to b vector where a vector and b vector are non parallel vectors, parallel vectors नहीं है। ओके, ये दोनों ठीक है, क्या है ये हमारे नॉन पैरेलल्स। मतलब नॉन पैरेलल्स का मतलब कि ए क्रॉस बी की डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो नहीं हो, क्रॉस प्रोडक्ट ज़ीरो नहीं होगी, राइट। क्योंकि पैरेलल होते तो उनकी क्रॉस प्रोडक्ट ज़ीरो होती है। हमने लास्ट लेक्चर में भी पढ़ा था कोलीनियर, कोलीनियर और पैरेलल सेम होता है हमारा, और ए क्रॉस बी में कोलीनियर हमारा क्या होता है, ज़ीरो होता है, राइट। मतलब जब हमारे पैरेलल होते हैं तो उन दोनों की क्रॉस प्रोडक्ट ज़ीरो होती है, बट ये क्या है नॉन पैरेलल, तो उनकी क्रॉस प्रोडक्ट ज़ीरो नहीं होगी, ठीक है। मुझे अब क्वेश्चन में क्या बोल रखा है एक तरीके से ये देखेंगे हम कि हमें है ना यहाँ से x की वैल्यू निकालनी है, राइट। x की वैल्यू हम किस तरीके से निकालेंगे, ये हम ऐसे निकालेंगे कि जैसे यहाँ पे b दे रखा है, एक बार तो ए की डॉट प्रोडक्ट करेंगे इसके साथ, एक बार ए की क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे इसके साथ, उसके बाद हम देखेंगे इक्वेशन हमारी किस तरीके से बन रही है, फिर ऐड या सब्ट्रैक्ट करेंगे, उससे हमारी जो x की वैल्यू है वो आ जाएगी, ठीक है। अभी जैसे हमें ये दे रखा है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ए की डॉट प्रोडक्ट करेंगे पूरी इक्वेशन के अंदर। ये हो गया हमारा ये, then A dot x cross A equal to A dot B, ठीक है। अब जैसे मेरा ये है, ये मेरा क्या बनेगा, ये मेरा ये बनेगा ए एक्स ए, और मुझे पता है इसके अंदर अगर कोई भी दो वेक्टर इक्वल हो तो वो क्या हो जाते हैं, ज़ीरो। तो ये टर्म तो मेरी ज़ीरो हो गई, यहाँ पे क्या आ गया A dot x equal to A dot B, ठीक है। तो ये हमारी होगी एक इक्वेशन ये, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, एक बार तो मैं ए के साथ डॉट प्रोडक्ट कर चुकी हूँ, अब हम करेंगे ए के साथ क्रॉस प्रोडक्ट इसके अंदर। तो A cross x plus A cross x cross A equal to A cross B, हमारा ये आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसकी इसको सॉल्व करेंगे, ए क्रॉस एक्स तो एज इट इज़ रहेगा, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसकी डॉट प्रोडक्ट इसके साथ इंटू में एक्स माइनस पीछे है तो पीछे वाली टर्म पीछे आएगी, A dot x equals to A cross B, हमारा ये हो गया। अब जैसे ये ए क्रॉस एक्स हो गया, ये हमारा क्या हो जाएगा, इसका मोड ऑफ ए का स्क्वायर एक्स। अब देखो जैसे ये है हमारा A dot x into A, इसमें हम क्या करेंगे, ए डॉट एक्स मैंने यहाँ पे निकाला था, ये क्या था ए डॉट बी, तो इसकी जगह मैं ये पुट कर सकती हूँ, तो हम यहाँ पे ये कर रहे हैं put A dot B into A equal to A cross B. अभी तक हमने क्या किया है, सिर्फ और सिर्फ इस इक्वेशन की ए के साथ डॉट प्रोडक्ट की और ए के साथ क्रॉस प्रोडक्ट किया है, और हमारे पास इस तरीके की इक्वेशंस आ गई हैं।
और जो इस इक्वेशन का था, ये वाली इक्वेशन का, इसका हमने इसके अंदर यूज़ भी कर लिया है, राइट। तो हमारे पास एक तरीके से कितनी इक्वेशन हो गई, एक तो ये वाली इक्वेशन चाहिए, तो स्टार्टिंग थी एक ये, एक ये, ठीक है। अब हम क्या करें, यहाँ पे हमें निकालनी है एक्स की वैल्यू। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूँ तो एक्स की वैल्यू नहीं मिलेगी क्योंकि कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है। लेकिन अगर मैं इसको और इसको ऐड करूँ ना, इसको और इसको, ये फर्स्ट टर्म मान लो, ये सेकंड इक्वेशन मान लो, इसको इसको ऐड करूँ तो बहुत सारी चीज़ें कैंसिल हो जाएंगी और सिर्फ हमारी वहाँ पे एक्स की वैल्यू बच जाएगी। देखो किस तरीके से होगा, जैसे मैं इसको और इसको ऐड करूँ, पहले मैं ये टर्म लिखूँगी x plus x cross a, ठीक है। इस इस इधर वाले में इधर वाले ऐड करेंगे तो ये जैसे मैं इस ऐड कर रही हूँ अभी, तो ए क्रॉस एक्स प्लस ए का square x minus of A dot B into A equals to, इधर हमारे क्या है B plus A cross B, हमारे ये है। अब ध्यान से देखो, एक्स क्रॉस ए और ए क्रॉस एक्स है, तो जैसे ही मैं इसको आगे पीछे करूँगी तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये और ये तो हमारे क्या हो गया, यहाँ से कैंसिल हो गया। उसके बाद इस टर्म में एक्स है और इस टर्म में एक्स है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से एक्स कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन ऑफ ए का स्क्वायर, राइट। हमारे ये आ गया minus of A dot B into A equal to B plus A B plus A cross B, हमारा ये हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको उधर लेके चले जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा। देखो B plus A cross B plus A dot B upon A, उसके बाद एक्स की वैल्यू निकालने के लिए ये वन बाई में चला जाएगा। तो ये हो गया हमारे एक्स की वैल्यू, हमें एक्स की वैल्यू ही निकालनी थी इस क्वेश्चन में, तो हमने एक्स की वैल्यू निकाल दी यहाँ पे। Okay, thank you guys for watching my video. Please do like share subscribe to my channel. Thank you so much.